ठीक है, तो इसमें जैसे ये एक रिजल्ट है, मतलब हाँ सॉरी, ये इंटायर ज्योमेट्री के लेक्चर्स में हमारे पास तीन तरह के रिजल्ट्स होंगे। And what we will do after you will watch all those four lectures, तो हम लोग उस सबसे बोलेंगे कि सारे रिजल्ट्स को एक एक लाइन बाई करके लिख कर मुझे दो, ठीक है। तो तीन तरह के रिजल्ट्स होंगे। एक एक्सियम्स होगा, इसको हिंदी में बोलते हैं अभिगृहित। अरे यार अब तो मैं भी हिंदी भूल गया तुम लोगों के कारण। अभिगृहित ऐसा ही कुछ बोलते हैं, ठीक है। एक होगा तुम्हारा थ्योरम, और एक है जो ऐसे रिजल्ट्स है थ्योरम्स विथ प्रूफ, और एक होगा थ्योरम्स विथ नो प्रूफ। तो ऐसे बहुत कम होंगे, बहुत रेयर ऐसे रिजल्ट्स होंगे जिसको हम तुम्हें बोलेंगे कि इसको बस याद कर लो, है ना, या इसको मतलब ध्यान में रख लो। बट अदरवाइज या तो एक्सियम होगा या तो आपका थ्योरम विथ प्रूफ होगा। तो ये एक ऑप्शन विद, ये ऐसी एक चीज है जिसको हम प्रूफ तुम्हें नहीं देंगे, बट तुम्हें ये याद रखना है, ठीक है। Do you remember this result? सबको याद रहेगा हमेशा? बोलो भाई।
Yes, sir.
Yes. Yes.
Yes.
Yes sir.
ठीक है, तो अब मुझे बताओ कि अगर इसी में जो ये वाला रिजल्ट था कि ये 1 है और ये 5 है, सो 1 is equal to 5, ये क्या है? ये थ्योरम है, एक्सियम है कि इसका प्रूफ नहीं है?
Theorem है सर।
नहीं, ये एक्सियम है, इसको कोई प्रूफ करने की जरूरत नहीं है।
एक्सियम है सर।
अगर तुम लेक्चर सुने होगे तो याद होगा कि हमने बताया था कि अगर हम इन दोनों पैरेलल लाइंस को क्लोज करते जाएं, है ना, एक दूसरे की तरफ लाते जाएं, तो ये करते करते एक दूसरे पे ओवरलैप हो जाएगा, और जो एंगल 1 है वो एंगल 5 पे ओवरलैप हो जाएगा। That means angle 1 is equal to angle 5, ठीक है। So that's not the proof, it's just मतलब ना कि हम आपको विजुअलाइज करा रहे हैं, अदरवाइज ये जो है वो सेल्फ प्रूव्ड है, ठीक है। अच्छा, एक रिजल्ट आता है angles of the triangle sums up to 180 degree. ये बताओ कैसा रिजल्ट है, जरा सा होल्ड करो।
एक्सियम।
Theorem with the proof.
नहीं, ये Theorem है, जरा सा
थ्योरम।
थ्योरम है सर।
होल्ड करो। हाँ, तो ये एक थ्योरम है, इसको कैसे प्रूव किया जाता है बताओ? How do you prove that?
Sir एक लाइन ड्रॉ कर देंगे ए वाले एंगल के बिल्कुल उस पर इंटरसेक्शन पर, तो जो और फिर मतलब एंगल्स देख लेंगे तो वो टोटल सम 180 का आ जाएगा। तो
नहीं नहीं, इसको ऐसे नहीं बोलेंगे ना आकृति, थोड़ा सा और एक्यूरेट बोलो।
Sir,
हाँ बताओ।
parallel line draw करेंगे
BC के पैरेलल
हाँ,
ना बीसी के।
लाइन आती।
parallel to BC, so you will draw a line from A which is parallel to BC।
हाँ, पैरेलल लाइन बनाते हैं।
हाँ, तो चूंकि पैरेलल लाइंस का तो हमने थ्योरम पढ़ा ही है, उसमें ये एंगल 1 ये इसके बराबर होगा, ये एंगल 2 ये इसके बराबर होगा, और ये एंगल 3 वो तो है ही अंदर में। तो चूंकि एक ही लाइन के एक ही साइड के एंगल है 1 2 3, तो बाय डिफॉल्ट 1 + 2 + 3 जो होगा वो 180 डिग्री होगा। सो that means कि ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम जो होता है ये 180 डिग्री होता है। ठीक है, ये भी तुम्हें पता चल गया है। ठीक है, अब मुझे बताओ, जैसे एक ट्रायंगल है, अच्छा नहीं पहले ये भी बताओ, एक ट्रांसवर्स लाइन ये है ABC, एक ट्रांसवर्स लाइन तुम्हारा ये है DEF। तो अगर हम ऐसा लिख सकते हैं क्या, AB by BC is equal to DE by EF, ये रिजल्ट लिख सकते हैं हम? बताओ जरा सा, बोलो।
हाँ सर,
Yes sir, mid point theorem. नहीं, मिड पॉइंट नहीं, मतलब वो जो पैरेलल लाइन होता है।
मिड पॉइंट नहीं तो मतलब पैरेलल लाइन पे है तो हम उसी को यूज कर रहे हैं, तो ऐसा क्यों लिख सकते हैं बताओ?
हाँ, पैरेलल है।
तो पैरेलल लाइन के बीच का डिफरेंस जो होता है वो हमेशा सेम चल रहा होता है, तो अगर एक ही लाइन उसे इंटरसेक्ट कर रही है तो वो एंगल से सेम से मतलब सेम लेंथ बन रही होगी।
हाँ, तो अगर जैसे ये A और B है तो दोनों ही A is to B होगा। ठीक है, ये भी एक तरह से एक्सियम की तरह है, you don't have to do some extra proof for this, है ना। तो ये हो गया तुम्हारा।
सर क्या मेरे को समझ नहीं आया ये।
अरे हमने ये बोला कि अगर पैरेलल लाइन का डिस्टेंस जो है A is to B है, तो इसके जो जितने भी ट्रांसवर्स लाइंस होंगे उसमें भी जो उन पैरेलल लाइंस के बीच का डिस्टेंस होगा उसका रेशियो सेम होगा। जैसे AB divided by BC is equal to DE divided by EF is equal to A by B,
Okay sir, okay.
ये बोला। तो अगर मैं तुम्हें ऑल ऑफ सडन तुमसे पूछूं कि AB by AC कितना होगा तो क्या बताओगे तुम?
Sir DE upon DF.
वो तो ठीक है, इसके टर्म में क्या बताओगे?
A upon A plus B.
A by
A upon A plus B, ठीक है।
हाँ,
और अगर तुमसे मैं पूछूं EF divided by FD, ये क्या होगा?
B upon में।
B upon A plus B.
तो ये हो जाएगा तुम्हारा B upon A plus B। बहुत सिंपल सिंपल वो है, रिजल्ट्स हैं। अच्छा, अगर ये मुझे बताओ जरा सा, हमारा जो फर्स्ट लेक्चर है रिकॉर्डेड में, उसमें हमने एरिया कवर किया है कि नहीं?
No sir.
Area बताया उसमें?
नहीं सर।
अच्छा, एरिया नहीं बताया, ठीक है। तो अब अगर हम इसमें जो मिड पॉइंट थ्योरम है, दो वो है, मिड पॉइंट थ्योरम और मिड पॉइंट थ्योरम का जनरलाइजेशन है ना। तो मिड पॉइंट थ्योरम जो है उसमें हमने ये बताया है, दो चीजें हैं, ठीक है, दोनों याद रखना, जैसे जैसे याद रखने वाली बात है कि अगर if two mid points are connected, of course in a triangle, है ना, in a triangle are connected, तो the line segment will be parallel to third side, parallel and half यहीं लिख देते हैं, parallel and half of the subside। ये ध्यान है तुम लोगों को?
Yes sir.
तो ये पहला तरीका हुआ बोलने का, जिसमें हम ये बोल रहे हैं कि अगर आप कोई भी दो मिड पॉइंट को बना वो करोगे, मैच करोगे, मतलब इसको कनेक्ट करोगे, तो जो लाइन सेगमेंट क्रिएट होगा वो तीसरी वाले लाइन के पैरेलल होगा एंड हाफ होगा, ठीक है। इसको रिवर्स में कैसे लिखेंगे बताओ, वाइस वर्सा में? देखिए तुम लोग कैसे इंग्लिश बोलते हो, चलो रिवर्स में बताओ तो कोई इसी स्टेटमेंट को रिवर्स में बताओ तो।
Parallel line is half of the third line. It will
कौन नहीं है, नाम बताओ अपना पहले।
make
हाँ मैं तो मैं ऑलरेडी तो हम नहीं, पैरेलल लाइन नहीं, इसको ऐसे कर दिए।
make.
अच्छा पैरेलल लाइन तुम बोलना चाह रही हो, ठीक है, कोई और ट्राई करो। इसको हम ऐसे बोलेंगे, देखो मैं बताता हूँ, इसमें बोलो कि If you will start from a mid point, है ना, किसी साइड के मिड पॉइंट से स्टार्ट करते हैं किसी थर्ड साइड से पैरेलल, मतलब अगर हम इस पॉइंट से स्टार्ट करते हैं इससे थर्ड साइड से पैरेलल, तो ये सामने वाले लाइन को कहां जाके काटेगी?
Mid point.
Mid point पे। मतलब अगर आप किसी मिड पॉइंट से पैरेलल एक लेकर चलोगे, किसी लाइन के पैरेलल लेकर चलोगे, तो सामने वाले लाइन को वो मिड पॉइंट पे ही काटेगी, ठीक है। तो ये पहला वाला ऊपर वाला स्टेटमेंट है which says कि मिड पॉइंट को मिलाएंगे तो पैरेलल और हाफ होगा, और दूसरा वाला स्टेटमेंट है कि मिड पॉइंट से लेके चलेंगे तो वो आने मतलब पैरेलल लेके चलेंगे तो सामने वाले साइड्स को मिड पॉइंट पे ही काटेगी, ठीक है। तो अगर इसमें एक और एडवांटेज है कि जैसे अगर एक ट्रायंगल को हम एक्सटेंड करके दो तीन ट्रायंगल बना दें, जैसे एक ऐसा ट्रायंगल है, एक ऐसा ट्रायंगल है, एक ऐसा ट्रायंगल है और एक और ट्रायंगल बना दें। अब इसके मिड पॉइंट से लेके चल रहे हैं और नीचे इसके नीचे वाले के पैरेलल, तो ये चलते जाएंगे, ये सारी लाइंस को कहाँ काटेगा?
मिड पॉइंट पे।
मिड पॉइंट पे, ठीक है। तो एक चीज पहले हमने इसको दो तरीके से देखा, एक तो अगर हम मिड पॉइंट्स को मिलाएं तो पैरेलल होगा, और दूसरा अगर हम मिड पॉइंट से लेके चले तो सामने वाले को मिड पॉइंट पे काटेगा, ठीक है। तो I am keeping it very basic here right now, मतलब ठीक है, ऐसे तुम लोग बोर मत हो जाना कि ये सब तो आपने उसमें क्लास में भी पढ़ाया था, ठीक है। ये आया था क्लास में, तुम लोगों को आया कि नहीं अभी?
Yes sir.
ठीक है। अब मुझे एक बात बताओ कि if I ask you to prove it, मैंने बोला कि मैंने दो मिड पॉइंट मिलाया है, जैसे ए बी सी है ना, और ये डी है और ई है, और हम ये कहना चाह रहे हैं कि जैसे मुझे जो पता है वो क्या है, वो ये है AD by DB is equal to AE by EC is equal to 1 by 1। यही तो पता है ना हमें, दोनों मिड पॉइंट को मिलाया हमने। So how do you prove that DE is equal to BC, मतलब sorry DE is, हाँ DE is half of BC and parallel to BC.
Half of BC.
DE is half and parallel to BC. इसको कैसे प्रूव करोगे बताओ तो?
तो पैरेलल के लिए तो हमारा मतलब सीधा सीधा ये है कि अगर मतलब हम लोग बोलते हैं कि अगर ये सेम आ रहा है तो वो पैरेलल हुआ, मतलब उस
सेम आने से कैसे पैरेलल होगा?
नहीं मतलब सर रेशियो जैसे हमारा जो है हम यही बोलते हैं ना हमेशा कि मतलब जो उनके बीच का डिस्टेंस होता है पैरेलल लाइंस के बीच का वो सेम होता है, तो इसके अंदर हम रेशियो
तो यहाँ पे तो दो ही पैरेलल लाइन है ना, जैसे वो तो तीन तीन था तब ऐसी बात कर रहे थे।
Sir, by proving them similar triangles.
Sir
हाँ, मतलब जो जिसने बोला ना वो भी कर सकता है कि अगर हम यहाँ से पैरेलल भी लेके जाते, सॉरी नीचे वाले के पैरेलल लेके जाते, ठीक है।
इनका रेशियो सेम है ना सर?
तो ये तो तुम कह सकते हो कि मतलब इस तरह से बीच वाला लाइन भी पैरेलल होगा कि सेम रेशियो है, लेकिन हम उसको नहीं, कोई और बताओ, कुछ और सोचो, वो भी ठीक है, जिसने भी बताया वो ठीक है। हाँ क्या बोल रहे हो, बोलो।
सर सेम रेशियो से भी नहीं सर, सेम रेशियो है ना सर, मतलब AD और मतलब AD by upon DB और AE by EC का सर रेशियो सेम है ना सर, 1:1 है सर।
हाँ मतलब तुम तीसरा पैरेलल लाइन ड्रॉ करके बोल रहे हो क्या,
हाँ सर।
इससे पहले जो मैं बता रहा था? और कुछ सोच पाओगे?
सर सिमिलर ट्रायंगल्स हैं इसलिए।
Yes sir, similar triangle ADE and ABC similar होगा तो फिर दोनों ट्रायंगल्स का रेशियो 1:2 हो जाएगा ना।
नहीं नहीं नहीं, सिमिलर होने से 1:2 नहीं होता है। अच्छा मुझे चलो इसको हम रोक के रखते हैं थोड़ा सा यहाँ पे अभी।
सर सेम रेशियो में पैरेलल होती है लाइंस।
हाँ हाँ वो तो ठीक है, मतलब वो तो मैंने बताया ना कि एक तीसरी लाइन हमें ड्रॉ करनी पड़ेगी तब। पहले एक बात बताओ, सिमिलर ट्रायंगल तुम लोगों ने इंट्रोड्यूस कर दिया, तो let's me talk about similar triangle. Similar triangle क्या होता है बताना मुझे, कौन बताएगा? रुको वर्ड्स में बताएगा। और सी पॉइंट ये है, हर बार जो होता है ना ज्योमेट्री क्लास जो होती है हमारे स्टूडेंट सबको लिए जादुई क्लास होती है। So after 2, 3, 4 classes what I say always is, you can just see lectures में भी तुम लोग सुन के रखोगे, सुनोगे कि कुछ पढ़ाने के बाद हम बोल देते हैं कि इससे ज्यादा हम कुछ भी यूज नहीं करेंगे, इवन फॉर डूइंग IIT, मतलब सॉरी CAT वाले क्वेश्चंस को भी। सो there are certain वो कंसेप्ट्स जिसके अलावे हम कुछ भी नहीं यूज करते और जरूरत भी नहीं पड़ती। तो इसीलिए कुल मिला के 24-25 कंसेप्ट्स होते हैं सारे मिला के, उसको समझने वाली बात है। इसलिए take your time to understand those concepts. उसके बाद you will find कि every question can be solve through that only. तो अब मुझे बताओगे सिमिलर ट्रायंगल का कौन बताएगा? एक मिनट, इसको श्रुति बताएगी। Shruti tell me what similar triangles क्या है?
सर सिमिलर ट्रायंगल्स में जो एंगल होता है वो सेम होता है, लेकिन डायमेंशंस डिफरेंट होती हैं।
हाँ डिफरेंट होती है लेकिन प्रोपोर्शनल होती है। अगर आप इसको और थोड़ा सा कंप्लीट समझने वाले लैंग्वेज में बोलो तो जैसे अगर दो ट्रायंगल है, if they are similar A B C और D E F, तो if angle A is equal to angle D, angle B is equal to angle E और angle C is equal to angle F, अगर तीनों एंगल बराबर है, इनफैक्ट अगर दो बराबर है तो तीसरा तो ऑटोमेटिकली बराबर हो जाएगा, तो ऐसा तीनों एंगल बोलने की जरूरत नहीं है, है ना। तो अगर तीनों एंगल बराबर हैं तो उस केस में जो ट्रायंगल होगा वो प्रोपोर्शनल होगा। प्रोपोर्शनल का मतलब क्या हुआ कि अगर ए बी जो है, if AB is to ED, अगर ये 1:2 का रेशियो है, is equal to लिख दिया मैंने, AB is to ED, अगर ये 1:2 है, मतलब अगर ये A है तो A नहीं लिखते हैं हम, क्या करेंगे A के सामने का A लिखेंगे, तो D के सामने का अगर 2A है तो B के सामने का B है तो ये 2B होगा, और C के सामने का C है तो ये 2C ही होगा। मतलब if one is double then all the other lines will be proportional, मतलब proportionally double to the similar lines. Similar lines मतलब कि जिस एंगल के सामने वाली की बात हो रही है, तो हम इसमें क्या करते हैं, एंगल डिफाइन करते हैं, जैसे 1 के सामने वाला ये, 2 के सामने वाला B, 3 के सामने वाला C, तो इसको यहाँ पे भी 1 2 3 दे देंगे क्योंकि B D A ऐसे अल्फाबेट्स में कई बार कंफ्यूज होता है आदमी। तो ये सिमिलर ट्रायंगल्स हो गया, ठीक है। इसमें एक चीज और होती है कि अगर हम किसी एक ट्रायंगल के दो साइड्स का रेशियो देखें, जैसे अगर हम बोले कि AB divided by BC, तो यहाँ पे क्या दिख रहा है, AB divided by BC क्या दिख रहा है, C by A दिख रहा है ना, ठीक है, AB divided by BC C by A दिख रहा है, सेम रेशियो होगा। अब जैसे मैंने AB किसका लिया, 3 के सामने वाले साइड लिया AB, तो यहाँ पे भी 3 के सामने वाला साइड क्या है, DE है, और हमने यहाँ पे लिया BC जो लिया है 1 के सामने वाला साइड लिया है, तो यहाँ 1 के सामने वाला साइड क्या है, EF है। मतलब अगर हम दो साइड का रेशियो सिमिलर ट्रायंगल में लें तो वो भी सेम होगा दोनों सिमिलर ट्रायंगल का। तो एक तो साइड प्रोपोर्शनल हो गया और प्लस टू साइड्स के रेशियो भी सेम हो जाएंगे अगर वो क्या बोलते हैं उसको, रिलेटिव साइड्स ही लिया जाए तो, मतलब करस्पॉन्डिंग साइड, सॉरी करस्पॉन्डिंग sides लिए जाए तो। अगर सिमिलर ट्रायंगल के कभी भी क्वेश्चंस आए तो आपके पास दो चीज होता है, एक तो उसका रेशियो क्या है और बाकी आपको एंगल्स डिफाइन कर देने हैं और उसके हिसाब से आपको, जैसे मान लो कि मैंने ये कर दिया, एक दूसरा बना दिया हमने छोटा, और कुछ भी मतलब ABC कुछ भी लिखा हुआ है उससे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। ABC PQR अगर लिखा हुआ है तो सबसे पहले तो आपको एंगल डिसाइड करना है, जो कि क्वेश्चन से कहीं ना कहीं से आपको पता चल जाएगा कि कहाँ पे क्या है। तो जैसे A1 है तो ये 2, ये भी 2, एंगल्स डिसाइड हो गए। अब मान लो अगर मैं तुमसे बोलूं कि BC divided by AC, तो अगर हमें दूसरे वाले ट्रायंगल में लेना है दो साइड का रेशियो, तो कौन कौन सा लेंगे बताओ?
QR and PR।
हाँ हाँ, कैसे, क्या क्या सोच के बोलोगे?
नहीं, हाँ सर, हाँ सर।
हमेशा एंगल के सामने वाला देखोगे कि BC किस एंगल के सामने वाला साइड है, उस ट्रायंगल में BC जो है एंगल 1 के सामने वाला साइड है, है ना। तो एंगल 1 के सामने वाला साइड अगले वाले ट्रायंगल में क्या होगा? QR। फिर AC किस एंगल के सामने वाला साइड है? एंगल 3 के सामने वाला, तो उसको हम लिख देंगे AC है, नहीं यहाँ पे नीचे में देखेंगे ना, नीचे में PR, समझ रहे हो? तो ये हमेशा दो साइड्स का रेशियो जो है सिमिलर ट्रायंगल में सेम होता है, बशर्ते आप वो करस्पॉन्डिंग साइड्स लो। यहां तक सबको समझ में आ रहा है? बोलो।
Yes sir.
Keep on watching lectures also और keep on asking doubts also. अगर एक बार भी, हाँ
सर सर ये जो हमने मतलब जो 1 2 और 3 लिए हैं सर, ये मतलब सेम एंगल हुए ना, या मतलब एंगल डिफरेंट?
हाँ, ये सेम एंगल है, मतलब 1 के सामने 1 1 लिख दिया ना तो दोनों एंगल सेम हो गए ना,
अच्छा तो सर मतलब अगर ऐसे है तो फिर तो सर एक मतलब साइड भी तो सेम होंगी ना फिर।
साइड मतलब सेम, मतलब
मतलब सर जैसे 1 के सामने वाली जो साइड है वो भी तो सेम, वो सेम होगी ना सर?
हाँ सेम नहीं होगा ना, ये प्रोपोर्शनल होता है। तो जैसे अगर मैं तुमसे बोलता हूं कि 2QR is equal to BC, तो मतलब कि इसका डबल यहाँ पे है, ये x है तो ये 2x होगा।
अच्छा
तो इसी तरह से अगर ये y है तो एंगल 2 के सामने वाला y है तो एंगल 2 के सामने वाला 2y हो जाएगा। तो ये हमेशा प्रोपोर्शनल होता है। तो जब भी जैसे मान लो कि चलो हम तो डबल रख रहे हैं, कभी कभी ऐसा भी रेशियो आ जाता है कि जैसे ये 2 है और ये 5 है मान लो, तो अगर ये वाला अगर उस हिसाब से हम देखा जाए तो अगर मैं इसको बोलता ये 1 तो ये कितना होता बताना जरा सा। एक हमने दे दिया तुम्हें रेफरेंस कि एंगल 1 के सामने वाला नीचे वाले में 2 है और ऊपर वाले में 5 है, तो अगर एंगल 2 के सामने वाला यहाँ 1 है तो ऊपर वाले में कितना होगा बताओ?
आप 2/5।
2.5, क्योंकि 2.5 गुना दिख रहा है ना, जैसे 2:5 का रेशियो है नीचे से ऊपर में, तो सेम रेशियो यहाँ पे भी क्रिएट होगा which is 2.5 हो जाएगा। अच्छा एक, हाँ चलो ये रेशियो बनाना भी तुम लोग को आना चाहिए धीरे धीरे, एक दो हम पूछ देते हैं तो तुम्हें समझ में आ जाएगा।
ओके,
जैसे मैं बोलूं कि अगर A और B का रेशियो A is to B का रेशियो 2:5 है, तो if A is 6 तो B कितना होगा बताना जरा। तो कोई देखो जिनको आता है वो जल्दी नहीं बताओ, जो कोशिश करके बता रहे हो बताओ। अस्मित बताना, अगर A 6 है तो B कितना होगा?
स्मिथ या कशिश, तुम बताओ।
Sir 15।
हाँ ऑफ कोर्स 15। कैसे पता चलता है? तो जैसे ये 3 टाइम्स हुआ ना, तो ये भी तो 3 टाइम्स हो जाएगा ना। या फिर अगर हम इसको बांट दे, 6 को बांट दे कि ये 3 + 3 है, तो ये 2 से 5 बना है ना, तो ये कितनी बार हो जाएगा?
Yes
3 + 3 + 3 + 3 + 3 हो जाएगा 5 बार। तो ये रेशियो बनाना सबको आना चाहिए। ये बहुत बहुत वो मतलब एक अच्छा स्किल है जो आप आगे बहुत अप्रिसिएट करोगे। अगर हम इसी तरह से एक दो पूछते हैं, तुम लोग बताना। If I से बी की वैल्यू जो है 30 है, तो ए की वैल्यू कितनी होगी?
12।
12।
नहीं नहीं, ऐसे मत बताओ, जिन लोगों को नहीं आता है वो बताओ। ये मतलब वो मेरा पैराडॉक्स है कि जिनको नहीं आता है वो बताओ। पैराडॉक्स समझते हो तुम लोग? एनीवन पैराडॉक्स समझते हो? तुम लोग को हर बार हम एक अच्छा सा वर्ड देते हैं। लास्ट टाइम कौन सा वर्ड दिया था बताओ लास्ट क्लास में?
Panacea.
हाँ, उसका क्या मतलब होता है?
Sir Ramban, solution to everything.
<laughs> मतलब मेडिसिन के सेंस में उसको बोलते हैं, मीनिंग देना हो तो। So medicine which can cure all the diseases. तो अभी अभी एक वर्ड तुम्हें दे रहे हैं पैराडॉक्स। पैराडॉक्स का मतलब क्या होता है?
कॉन्ट्रडिक्ट करे जो कॉन्ट्रडिक्ट स्टेटमेंट।
हाँ, तो कॉन्ट्राडिक्शन वाले स्टेटमेंट, जैसे मैंने अभी बोला कि वही बताएगा आंसर जिसको नहीं आता है, तो कैसे बताएगा जिसको नहीं आता है? But still I am asking, जो गेस करके या थोड़ा ट्राई करके बता रहा है वो बताओ। If B is 15, A कितना होगा? सॉरी, if B is 30 तो ए कितना होगा? ठीक है हीरल बताओ, तुम्हें समझ में आ रहा है? हीरल बोलो भाई, एनीवन?
हाँ जी सर।
सर आ रहा है समझ।
सब बोलते भी नहीं ना, ठीक है।
सर आप किसी और का नाम ले रहे थे।
तुम्हारा नाम तो नहीं ले रहे थे हम, ये बात तो पक्का है। हम बोल रहे थे हीरल पटेल, कहाँ गई वो? गायब हो गई। चलो सुबका, तुम्हें समझ में आया?
हाँ सर।
ठीक है, तो एक और करते हैं हम, एक और करते हैं। जैसे अगर ए जो है 3 है तो बी कितना होगा? चलो बताओ वानी, बताओ, ए अगर 3 है तो बी कितना होगा?
बोलो भाई, वानी, प्रासी, श्रुति, श्रुति तुम बताओ
So 15
कितना?
so 15 by 2.
15/2, हाँ 7.5।
7.5।
ये ना तुम लोग घर पे प्रैक्टिस करो, पता है this is the best skill that you can have. Ratio में प्रोपोर्शनली बढ़ना और घटना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी वजह से आपका बहुत टाइम लग जाता है कई बार समझने में भी, सुनने में भी, और मेरी बातों को भी कई बार तुम नहीं समझ पाते हो इसी वजह से, क्योंकि हम जल्दी लिख देते हैं तुम्हें लगता है सर ने क्या कर दिया पता नहीं। तो जैसे अगर कोई भी रेशियो ले लो, तुम्हें खुद भी ले सकते हो, जैसे तुमने ले लिया 3:5, अब यहाँ पे कोई भी नंबर ले लो, ए की बजाय ले लो तो मान लो 15 ले लिए तो बी कितना होगा, ए की बजाय 9 ले लिए तो बी कितना होगा, ए की बजाय 1 ले लिए तो बी कितना होगा। बताओ तो ए अगर 1 ले लोगे तो बी कितना होगा? If A is to B 3:5 है तो बी कितना होगा?
5/3।
5/3 है ना। तो उसको अगर वो लिखना भी है, मिक्स फ्रैक्शन में लिखना है तो 1 2/3 लिख देंगे। ए अगर 9 है तो बी कितना होगा?
15।
15 होगा। तो इस तरीके से आपको तुरंत ही बांटने आना चाहिए। अगर बी 10 है तो ए कितना होगा?
6।
6। So now you can do it by, हम इसमें टाइम नहीं वेस्ट करेंगे, बट जैसे तुम लोग को वो है कि सिमिलर ट्रायंगल्स में ये बहुत काम आता है, बहुत जल्दी आपसे क्वेश्चन बनते हैं। तो हमने ये देखा कि जो आपका मिड पॉइंट थ्योरम था, सॉरी मिड पॉइंट थ्योरम नहीं, सिमिलर ट्रायंगल था, वो आपका ये था कि if two triangles are similar, two triangles are similar, तो सबसे ऑब्वियस प्रॉपर्टी आप क्या क्या निकालते हो कि कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स है ना will be in same ratio. तो जैसे अगर ये 1:3 है तो सब 1:3 होगा। एंड अगर एक ही ट्रायंगल के दो साइड्स का रेशियो लें तो वो भी दूसरे वाले ट्रायंगल के दो साइड्स के रेशियो के बराबर होगा, है ना। और वो लेकिन उसमें ध्यान रखना है हमें कि वो दो साइड्स होंगे, वो कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स होने चाहिए या सेम साइड होने चाहिए दोनों के केस में। तो जैसे ऐसा नहीं होगा जाएगा तुम्हारा कि अगर ए बी सी है और यहाँ पे डी ई एफ है और एंगल हमने ए किसको माना है, इसको ये भी एक है, ये दो एंगल है, ये दो एंगल है, तो तीसरा तो हमें लिखने की जरूरत नहीं है, ऑफकोर्स वो सेम होगा। तो हम ऐसे लिख देते हैं A B divided by B C is not equal to EF लिख दिया ना, is not equal to EF divided by DF। ऐसा कुछ भी नहीं साइड्स बना देना है। ये तभी बराबर होगा, कब बराबर होगा बताओ? AB divided by BC कब किसके बराबर होगा, अगर हमें देखना भी है तो?
Sir D E और E F.
AE by EF.
हाँ, तो एंगल्स के सामने का हम देखेंगे कि एंगल 2 के सामने यहाँ लिया हमने, तो एंगल 2 के सामने यहाँ लेंगे DE, और यहाँ पे अगर उल्टा, सॉरी एंगल 1 के सामने है BC, तो यहाँ एंगल 1 के सामने रखेंगे तो EF होगा। ये रिजल्ट है। तो किसी ट्रायंगल में अगर ये रिजल्ट है तब भी वो दोनों ट्रायंगल सिमिलर होगा। तो उल्टा क्या है कि सिमिलर है तो ये रिजल्ट है और ये रिजल्ट है तो सिमिलर होगा। सिमिलरली अगर साइड्स प्रोपोर्शनल है तो आपका साइड्स अगर प्रोपोर्शनल है तो सिमिलर ट्रायंगल भी होगा। तो जैसे अगर मुझे दो ट्रायंगल मिला, दो रैंडम ट्रायंगल मिले मुझे, ठीक है, रैंडम ट्रायंगल मिले, एक का नाम तुम्हारा ABC है और एक का नाम XYZ है, और मुझे ऐसा मिला कि AB is equal to XY, but ये तुम्हें ध्यान रखना है कि ये जरूरी नहीं है कि मैंने दूसरा भी लिख दिया कि BC is equal to YZ, sorry XY नहीं, AB is equal to 2AB is equal to XY, और ऐसे लिख दिया मैंने 2BC is equal to YZ। तो ये तो प्रोपोर्शनल हो गया, बट इसका क्या, अगर ये केवल ये दोनों अगर सही है तो दोनों ट्रायंगल सिमिलर होंगे? बोलो।
दो होंगे तो तीसरा भी होगा।
तीसरा भी होना चाहिए या फिर तीसरा भी होना चाहिए, या फिर अगर ये एंगल बीच का सेम हो जाए, ठीक है, तब भी हो जाएगा।
पर सर अगर दो गिवन है तो थर्ड ऑटोमेटिकली नहीं होगा?
नहीं देखो, अब मैं तुम्हें इसका, तुमने बिल्कुल सही क्वेश्चन पूछा है। What I will do is, मैं थोड़ा सा स्क्रीन को ऊपर करता हूँ और I will make a triangle, दो ट्रायंगल जिसमें सेम चीज होगा, लेकिन हमने बनाया, देखो जैसे ये बनाया एक, मान लो कि AB, नहीं यहाँ से ना AB, और एक बनाया हमने ये BC। अब मैंने क्या किया, AB का डबल ले लिया, AB का डबल ले लिया ऐसे, है ना, तो वो हमने रख लिया नाम XY, और BC का भी डबल ले लिया लेकिन नीचे, Z। तो ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर दिख रहा है तुम्हें? नहीं ना? जबकि कंडीशन वही है, जैसे मैंने बोला कि अगर ये अगर मान लो कि इसकी वैल्यू P है तो ये भी 2P ले लिया, इसकी वैल्यू Q है तो इसको भी 2Q ले लिया, तो ये दोनों कंडीशन हम यहाँ फुलफिल करा रहे हैं, बट this are not तुम्हारा सिमिलर ट्रायंगल। वो सिमिलर ट्रायंगल तभी होगा जब ये एंगल भी साथ में कोरस्पॉन्डिंगली एंगल भी सेम होंगे। समझ में आ गई तुम्हें बात?
सर तो मतलब Similar करवाने के लिए सर कितने मतलब एंगल जरूरी है सर मतलब?
Yes.
हाँ, मतलब देखो ये यहाँ पे अगर एक ये सिमिलर हो गया ना तो ऑटोमेटिकली बाकी सेम हो जाएगा, है ना। बट यहाँ एक जरूरी है मिनिमम, तो मिनिमम कंडीशन जो है वो एक हो जाएगा तो बाकी हो जाएगा, अगर एक भी नहीं है तो फिर बाकी भी नहीं होगा। तो ऐसा नहीं है कि देखो सिमिलर कराने के लिए तीनों एंगल तो सेम होना चाहिए, बट यहाँ पे you don't have to prove कि बाकी के दो एंगल भी सेम है। अगर एक सेम हो गया तो बाकी भी सेम होगा, क्योंकि ये आपका थ्योरम में आ जाता है कि अगर जैसे ये थ्योरम कैसे चलता है कि दो अगर ट्रायंगल है, ठीक है, दो ट्रायंगल है जिसको हम इस थ्योरम को बोलते हैं SAS, मतलब SAS कहने का मतलब कि ये साइड, ये साइड, ये साइड, ये साइड प्रोपोर्शनल है, है ना, साइड 1 साइड 2 ऐसे रख देते हैं, और एंगल ये सेम है, तो ये सिमिलर ट्रायंगल होगा, ठीक है।
सर ये कॉन्ग्रुएंट नहीं होगा?
अरे सेम होगा तब ना, मतलब प्रोपोर्शनल बोला मैंने, ऑफ कोर्स कॉन्ग्रुएंट होगा। अगर S1 is equal to S1 हो जाता तब तो कॉन्ग्रुएंट होता।
हाँ।
मैं एक मिनट रुक जाओ, सही कह रही हूँ, मुझे लिख देना चाहिए था ऐसे, ये 2S1 लिख देते हैं या 2S2 लिख देते हैं। अब बोलो, ठीक है।
यस।
तो ऑफकोर्स जब साइड ही सेम हो जाएगा तब तो सेम ही ट्रायंगल हो गए, लेकिन अगर ये प्रोपोर्शनल है, ये साइड, ये साइड, ये साइड, ये साइड प्रोपोर्शनल है और बीच का एंगल सेम है, तो सिमिलर ट्रायंगल होगा।
हाँ हाँ सर।
सो बेसिकली तुमको ये ध्यान रखना है कि सिमिलरिटी के कंडीशंस क्या क्या है। तो सिमिलरिटी के कंडीशंस है कि तीनों साइड सॉरी बराबर है तो कॉन्ग्रुएंट ही हो गया, तीनों एंगल बराबर हो, है ना, या साइड एंगल साइड, मतलब यहाँ पे साइड का इक्वलिटी से मतलब नहीं है, प्रोपोर्शनलिटी से मतलब है। अगर इक्वल हो गया तो कॉन्ग्रुएंट भी हो जाएगा, ठीक है। तो अब मुझे सिमिलरिटी तुम लोग समझ गए। मैक्सिमम क्वेश्चन जो है वो सिमिलरिटी पे बेस पे आते हैं, सिमिलरिटी पे ही आता है, सिमिलरिटी या तो सर्किल, इसलिए सिमिलरिटी को हम ज्यादा से ज्यादा सोच समझ के क्वेश्चंस करेंगे। तुम लोग क्वेश्चंस भी कुछ किए हो कि नहीं? देखो आज वाली क्लास हम बहुत सिंपल ही रख रहे हैं, है ना, I am not वो। और एक काम करेंगे कल हम लोग कल या परसों में सारे रिजल्ट्स को एक एक करके लिखते चले जाएंगे, जो जो तुम, और मैं नहीं लिखूंगा, तुम लोग लिख के लाओगे, and I will write down your results जो भी तुमने वो किया है, नोट किया है। तो ऑल 4 लेक्चर्स में जितने भी रिजल्ट्स हैं, नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3 करके आप एक नोट्स बना लोगे, और this is homework for you all, मैं देखूंगा उसको, ठीक है।
मतलब उसको इसका स्क्रीनशॉट लेके मुझे, स्क्रीनशॉट कह रहा हूँ मैं, स्कैन करके मुझे भेजोगे, ठीक है? So make a good copy और अच्छा सा व्हाइट पेज वाला वो बनाओ और उस पर सारे रिजल्ट्स मुझे लिख कर दिखाओ, ठीक है? सबको समझ में आ रहा है क्या कह रहा हूँ? आर्यन, चिरंजीव, कशिश?
Yes sir. Yes sir.
Sir results as in?
तो जैसे जो भी रिजल्ट्स है ना, जैसे हम लेक्चर लेते हैं, हमने बोला कि ये पैरेलल लाइन है तो ये 1 2 3 4 5 6 7, तो ये 1 = 3 है, जैसे बता रहे थे ना अभी, तो ये वन ऑफ the result है। तो आपको अपने कॉपी पे प्रूफ नहीं लिखना है, सिर्फ फाइनल रिजल्ट्स लिखने हैं।
Okay.
आज की क्लास के या फिर वो वीडियो?
नहीं नहीं, आज तो हम ऐसे ही रिवाइज कर रहे हैं ना तुम लोगों के लिए। I just wanted to know कि किस लेवल पे तुमने स्टडी की है। जैसे कल मैंने होमवर्क दिया था ना कि चारों लेक्चर तुम लोग देख के आना, तो I just wanted to know कि तुमने पढ़ा भी है कि नहीं। तो अब बहुत सारे लोगों ने पढ़ा है, तो that's why ये क्लास आसानी से स्मूथली मूव कर रही है। बट एक बार हम क्या करेंगे कि before going ahead I want you to write down all the क्या बोलते हैं results that we have found in all the 4 lectures, क्योंकि अभी बहुत सारे लोगों ने सिर्फ 2 ही लेक्चर देखा है, तो चारों लेक्चर देख लो और सारे रिजल्ट्स को नोट डाउन करके मुझे दिखाओ, ठीक है? बात समझ में आ गई तुम लोगों को?
Yes sir.
कर लोगे ना? ये कब तक हो जाएगा काम?
कल तक।
ठीक है, और बताओ कोई लेट चाहता है? परसों, ठीक है।
परसों सर।
और कोई और डिले चाहता है? आकृति, एस्मित, बोलो।
नहीं सर, कल रात तक ही हो जाए, कल शाम तक ही हो जाए।
सर परसों तक हो जाएगा।
हाँ ठीक है, तो परसों तक। बाकी सब निरांजना, महक, कशिश, तुम लोग कुछ बोलोगे कि नहीं?
Yes sir.
कब तक?
Sir, day after tomorrow is fine.
कल सर।
तो परसों तक सारे रिजल्ट्स तुम लोग लिख देना, सो that कि हम उसको जैसे लिखोगे ना तो हम एक एक करके सबको एक बार रीड आउट करके जहां जहां पे प्रूफ की जरूरत है प्रूफ करेंगे, और जहां जहां पे तो ऐसे करके हम रिवाइज करेंगे और फिर हम क्वेश्चंस करेंगे सारे। तो हाँ, तो यहाँ पे हमारी बात थी, याद करो यहाँ हमारा एक प्रॉब्लम था मिड पॉइंट थ्योरम, जैसे जिसमें थ्योरम में हमने ये बोला था कि एक ट्रायंगल के मिड पॉइंट्स को कनेक्ट करेंगे, तो what we have done is connected the mid points. मैं तुम्हें थोड़ा वो अप्रोच लेके भी पढ़ा रहा हूँ कि कितनी इंफॉर्मेशन हमें है और कितना हम डिराइव करते हैं। तो ये केवल एक ही है कि आपका ट्रायंगल है, उसमें हमने केवल मिड पॉइंट कनेक्ट किया है। तो only information that we have got is कि AD जो है DB के बराबर है और AE जो है EC के बराबर है। तो अगर हम इसको ध्यान दें, अगर हमने लिखे AD is equal to DB और AE is equal to BC, देखना एकदम कैसे आराम से हो जाएगा। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, इस वजह से AD divided by AB is equal to 1/2, ये बोल सकते हैं। बताओ
Yes.
इसमें किसी को ऐतराज है? बोलो, इस दोनों रिजल्ट से किसी को दिक्कत है? बताओ।
Sir A equals to BC।
नहीं नहीं, AE divided by AC और AD डिवाइड,
नहीं, आपने ऊपर A equals to BC लिखा है,
हाँ तो वहां वहीं करेक्ट करा देती ना।
मुझे पता।
हाँ तो मिड पॉइंट था, ठीक है, वो टाइपो एरर था ना, इंसानी एरर था ये, ह्यूमन एरर। तो अब मुझे बताओ कि ये रिजल्ट लिखने में कोई दिक्कत है किसी को? किसे नहीं समझ में आया बताओ ये वाला रिजल्ट बोलो। Anyone who has any problem with this result? कि सबको ही दिक्कत है? बोलो। वानी, तुम्हें समझ में आया ये कैसे लिखा गया?
Yes sir.
Very good. किसको नहीं समझ में आया वो बताओ पहले। Hello, anyone who could not?
Sir एक साइन को क्या बोलते हैं, ये दिमाग में ही नहीं आता।
Sign को मतलब
ये जो आपने साइन डाला ऑलमोस्ट इक्वल।
ये तो बेकार से साइन है, ये जरूरत नहीं थी यहाँ पर, ये तो ऐसे ही लिख दिया। ये रिजल्ट तुम्हें समझ में आया?
हाँ हाँ, ये समझ में आ गया।
ये तो बिल्कुल बहुत आसान है ना, ये 1:1 में बटा हुआ है, तो ऑफकोर्स जब ये 1:1 है तो हम पूरा ले लेंगे तो 1:2 हो जाएगा ना, अगर पूरी साइड की बात करेंगे तो। क्लैरिटी आ रही है तुम लोगों को?
Yes sir.
तो अब मैंने देखो कि मेरे पास अब दो ट्राइंगल है बेसिकली। अभी थोड़ी देर पहले हम बात जो कर रहे थे, तो I have two triangles. एक ट्राइंगल है हमारा ADB ऊपर वाला, सॉरी ADB कह रहा हूं मैं, ADE, और एक ट्राइंगल है मेरा ट्राइंगल ABC। अब देखो ट्राइंगल ADB और ADE और ABC में दो साइड्स करस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियो जो है वो 1:2 है। मतलब अगर हम दोनों ट्राइंगल को अलग अलग लिख देते तो अलग अलग दिखता, अदरवाइज हम एक ही में रखे हुए हैं, तो दोनों साइड्स के जो रेशियो है करस्पॉन्डिंग साइड्स के 1:2 है। और इन जो रेशियो बना है जिन दो साइड्स के, उनके बीच का एंगल भी कौन सा है, इनके बीच का कौन सा एंगल है, एंगल ए है, which is same for both the triangle, है कि नहीं? अभी थोड़ी देर पहले जो हम बात कर रहे थे तो हम बताए थे ना कि साइड एंगल साइड, तो करस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो और उसके बीच का एंगल अगर सेम है तब भी सिमिलर होगा।
Yes sir.
ये बात समझ में आ रही है तुम लोगों को?
Yes sir.
अभी थोड़ी देर पहले ही हम उसको रिजल्ट को देख रहे थे कि for any triangle, any two triangle, जैसे मैंने तुमसे बोला था any two triangle अगर A और ये 2A है और B ये 2B है और ये एंगल और ये एंगल सेम है, तो ये दोनों ट्रायंगल क्या होगा आपस में? सिमिलर होगा ना। तो मतलब करस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो और बीच का एंगल अगर सेम है तो ट्रायंगल पूरा पूरा सिमिलर होगा। तो इस हिसाब से इस दोनों रिजल्ट को अगर हम देखें तो उस हिसाब से ट्रायंगल ADE, अभी पैरेलल लाइन नहीं प्रूफ हुआ है, कौन बोलने लगा पहले ही, अभी तो हम सिर्फ सिमिलर प्रूफ किए हैं।
पैरेलल लाइन की प्रोपोर्शनल।
एंगल ADE जो है वो ट्रायंगल ABC के सिमिलर है, ये सिमिलरिटी का साइन है, ठीक है।
तो उसके बाद ही बोला।
ये यहां तक सबको क्लैरिटी हो गई? सिमिलर ट्रायंगल प्रूफ हो गया तुम लोगों से? कशिश, महक, बताओ।
Yes sir.
Yes.
बहुत सिंपल सी चीज है। हाँ, और ऐसे भी रिकॉर्ड तो हो ही रहा है, तुम लोगों को दिक्कत होगा तो रात में दोबारा देख लेना, है ना। बट ये है अभी इतना तो दिक्कत नहीं होना चाहिए, we are doing it very simply, simple way. तो अब सिमिलर हो गया तो सिमिलर ट्रायंगल का क्या खासियत होता है बताओ? सिमिलर ट्रायंगल के Of course, तो अगर ये एंगल 1 है जो कि दोनों में सेम है, इसका एंगल 2 है, तो इसका कौन सा होगा?
Equal angles. Angle B.
हाँ, Angle B 2 होगा, और इसका एंगल 3 है तो इसका एंगल क्या होगा?
A B C.
3 होगा। तो now you know कि DE और BC must be parallel. क्यों? क्योंकि जो एक ट्रांसवर्स लाइन अगर हम समझें AB को, तो इसके ये एंगल सेम है। तो जैसे मान लो कि ये दो लाइन है और मैंने ये ट्रांसवर्स खींचा, तो ये एंगल 1 एंगल 1 अगर ये दोनों बराबर है तो ये दोनों पक्का पैरेलल होगा। ये तो पता ही है तुम्हें, ये हमने थोड़ी देर पहले देखा ना पैरेलल लाइंस में।
Yes sir.
तो इसका मतलब ये हो गया कि DE और BC parallel है, पैरेलल तो हो ही गया, पैरेलल प्रूफ हो गया, ये प्रूव्ड हो गया। अब बचा हाफ वाली बात। तो जब AD और AB 1:2 है, AE और AC 1:2 है, then automatically DE और BC भी तो 1:2 होगा, क्योंकि कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियो तो सेम होते हैं ना। तो जैसे मान लो कि इसका एक साइड ये 1 है, सॉरी 1 का ऐसे एंगल की तरह नहीं, ये 1 है, और बड़े वाले ट्रायंगल का ये पूरा ये 2 है। इसी तरह से इसका यहां से लेके यहां तक अगर 1 है तो बड़ा वाला का पूरा ट्रायंगल ये 2 है, 1:2 है, तो नीचे इस भी तो 1:2 के रेशियो में होगा। तब तुम समझ गए ना कि DE जो होगा वो हाफ और पैरेलल दोनों होगा BC के। ये क्लैरिटी आ गई सबको? बोलो।
Yes sir.
Yes sir.
Sir हमने एंगल्स इक्वल कैसे किए थे?
पक्का ना?
1 2 3 1 2 3।
एंगल इक्वल इसलिए किए थे, पहले सिमिलर प्रूफ किए थे,
हाँ,
सिमिलर वाला याद है, तो सिमिलर हो गया तो एंगल इक्वल हो गया,
ओके, गॉट it.
ठीक है, वो सिंपल सा था। अच्छा ये तो हुआ कि जब हम रिजल्ट को ऐसे लिख रहे थे, मिड पॉइंट लिखने में हमने mid point connecting the mid point बोला था। अब इसी को अगर हम रिवर्स करें, ठीक है, एक मिनट, इसी को अगर हम रिवर्स करें, रिवर्स में हमने क्या बोला था, रिवर्स के लिए क्या बताया था तुम्हें, क्या बोलना है रिवर्स के लिए, बोलो ना। ये जो मिड पॉइंट को मिलाया था, यहाँ पे हमने रिवर्स पे क्या बोला था कि किसी एक मिड पॉइंट से, ठीक है, अगर तीसरे के पैरेलल ड्रॉ करें तो सामने वाले को मिड पॉइंट पे ही कटता है। जैसे ये 1:1 दिया हुआ है तो मैं प्रूव करना है ये भी 1:1 होगा, और मिड पॉइंट से हमने पैरेलल ड्रॉ किया है तो ABC ये मेरा ट्रायंगल है, बीच में DE है, तो मेरे पास रिजल्ट क्या क्या है बताओ। रिजल्ट है AD is equal to
A.
DB, DB ना मिड पॉइंट है ना, है ना।
Yes sir.
तो और दूसरा रिजल्ट क्या है, DE is parallel to
BC.
BC। तो अब मुझे बताओ कि सामने वाला भी इक्वल इक्वल डिवाइड करेगा कैसे, तो इसमें कैसे करोगे, बोलोगे कि तुम्हारा ये एंगल तो दोनों में कॉमन है। अभी हम फिर से ADE और ABC को हम वो करेंगे, कंसिडर करेंगे, triangle ADE and triangle ABC, ठीक है। तो इसको एक मिनट, ट्रायंगल अगर हम लेके चले इन दोनों को ADE और ABC को, तो हमें क्या क्या दिख रहा है कि ये 1:2 कौन सा है बताओ। अगर AD is equal to DB है तो जो साइड्स का रेशियो होगा AD divided by AB, ये 1/2 हो जाएगा, जैसा पिछली बार बताया मिड पॉइंट के कारण। तो ये 1/2, ऊपर से ये पैरेलल है तो ये कॉमन एंगल तो A है ही, अगर ये एंगल 2 है तो ये भी एंगल 2 होगा। क्यों? क्योंकि पैरेलल लाइंस तुमने बता ही रहे हो कि पैरेलल चल रहा है ये दोनों, तो ये भी तो एक ट्रांसवर्स लाइन की तरह एक्ट करेगा, तो अगर इसका 3 है तो ये भी 3 होगा। तो अब तो ये भी, इसको भी लिखने की जरूरत नहीं थी, मतलब ये तो चलो हमने लिख दिया। तो इन दोनों ट्रायंगल में सारे एंगल सेम है, that means these are similar. अच्छा, सिमिलर हो जाने के बाद क्या होता है आपको पता ही है, ये रिजल्ट अगर दिया हुआ है सिमिलर दिए तो AD divided by AB। AD बताओ किसके सामने का एंगल है छोटे वाले ट्रायंगल में?
3 के।
अरे नहीं, किस किस एंगल के सामने वाला है?
AEC।
3 के सामने वाला है ना।
हाँ मतलब 3 के।
हाँ, और जो AB है वो किसके सामने वाला है? वो भी 3 के सामने वाला है बड़े वाले ट्रायंगल में।
Yes sir.
तो अगर हम उल्टा देखें, अगर दूसरे वाले एंगल को ले तो एंगल 2 के सामने वाला कौन सा है यहाँ पे? AE।
A E
E
और एंगल 2 के बड़े वाले ट्रायंगल में कौन सा है? AC।
A C.
A C.
तो अगर ये 1/2 है, क्योंकि इधर तो हम हाफ लेके चल ही रहे हैं, तो ये अगर 1 है तो ये पूरा 2 होगा, तो ये भी 1/2 होगा, होगा ना।
Yes sir.
तो अगर AE जो है AC का आधा है, तो अगर ये 1 है और ये पूरा 2 है, तो ये ऑटोमेटिकली ये भी 1 हो गया। तो रिवर्स में भी जाने पे वो प्रूफ हो गया कि अगर हम मिड पॉइंट से पैरेलल लेके चलते हैं तो सामने वाले को मिड पॉइंट पे ही क्रॉस करेगा, ठीक है। तो ये हमारा, ये इधर से मिड पॉइंट को मिला के किए थे और इधर मिड पॉइंट से पैरेलल लेके चले थे। तो अब ये क्या है कि इस पूरे थ्योरम को, इस पूरे सेट ऑफ थ्योरम को हम जनरलाइज कर सकते हैं फॉर एनी रेशियो। जैसे यहाँ हम मिड पॉइंट के लिए 1:1 में बांट रहे थे, अगर आप 1:2 भी करते तब भी वही बात होती, 1:3 भी करते तब भी वही बात होती, लेकिन उसमें थोड़ा सा चेंज हो जाता है। जैसे चेंज क्या हो जाता है कि जैसे मान लो चेंज नहीं होता, मतलब चेंज तो कुछ भी नहीं होता, बस आपको समझने आना चाहिए कि अगर मैं किसी ट्रायंगल में, जस्ट मिनट, जनरलाइज कर रहे हैं अभी हम, जो दो कंसेप्ट हमने पढ़ा उसको मैं जनरलाइज कर रहा हूं, और कुछ नहीं है जनरलाइजेशन में, आपको बस ये समझना है कि एक बड़ा ट्रायंगल लिया हमने, और पिछली बार क्या किया था मैंने मिड पॉइंट को मिलाया था। Now you can mix in any ratio. जैसे मान लो मैंने बोला 1:2 में मिलाते हैं, 1:2 में, 1:2 में, तो इस केस में भी चूंकि सेम रेशियो में है तब भी ये नीचे वाले से पैरेलल होगा। अब मुझे सिर्फ ये बता दो कि नाउ अगर तुम पैरेलल होगा that means कि मतलब सिमिलरिटी तो तुम प्रूव कर ही सकते हो, तो कौन कौन सा ट्रायंगल सिमिलर है जरा बताना।
ADE और ABC।
ADE similar है ट्रायंगल ABC के। That means अगर ये एंगल तो दोनों में कॉमन है, ये एंगल 1 हो गया तो ये भी एंगल 1 हो गया, ये एंगल 2 हो गया तो ये भी एंगल 2 हो गया, है ना, ये सिमिलरिटी हो गया। अब मैंने तुमसे बोला है कि जब भी दो ट्रायंगल सिमिलर है तो कोई ना कोई रेशियो होगा इनका, तो इन दोनों का सिमिलरिटी का रेशियो क्या है बताना।
1:4।
कौन बोला 1:4? गलत है।
मैं
सिमिलरिटी का रेशियो क्या होगा बता?
1:2.
1:3 sir.
1:2 कौन बोला?
1:3. 1:3.
1:3.
एग्जैक्टली, बस यही तुमको ध्यान रखना है कि अगर ये 1 है ये 2 है तो ये 1 है, तो अगर हम इस पूरे का लेंगे तो 3 का आएगा। तो सिमिलरिटी का रेशियो जो होगा 1:3 होगा, यानी कि DE जो है इस केस में हाफ नहीं है, कितना है? 1/3 ऑफ BC है। तो लास्ट टाइम मिड पॉइंट में हम हाफ लिख रहे थे, बट इस टाइम में क्या हो जाएगा, इसका रेशियो चेंज हो जाएगा। तो हम इसको कैसे लिखेंगे? DE is parallel and 1/3 of BC। ये बात समझ में आ गई तुम्हें? तो जो तुम्हारा मिड पॉइंट थ्योरम है उसी को जनरलाइज किया जा रहा है for all the ratio. Mid point का मतलब 1:1, यहाँ पे इसको किसी भी रेशियो में हम डाल रहे हैं। बताओ तुम्हें समझ में आया? सबको समझ में आया?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
Confusion लग रहा है तुम लोगों को? देखो अब इसमें क्या है ना, ऐसी पॉइंट है कि अभी हम ज्यादा से ज्यादा कंसेप्ट, तुम बोलोगे क्वेश्चंस क्यों नहीं करा रहे हो, क्वेश्चंस करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। Once will recall और अंडरस्टैंड ऑल the results, तो बहुत इजी क्वेश्चन हो जाएगा करना। आप देखोगे उसको कुछ भी नहीं करना होता है, बस ये रिकॉल करना है, उसको लगा देना है वहां पे। तो अब तुमसे अगर मैं पूछूं जनरलाइजेशन में ही उल्टा, जैसे अभी तो हमने क्या किया दोनों जगह 1:2 में बांट दिया था, अगर इसी का रिवर्स जैसे हम कर रहे थे अभी, तो रिवर्स के रिजल्ट को जनरलाइज किया जाए तो हम क्या बोलेंगे कि there is a triangle, और अगर हम 1:2 से लेके चल रहे हैं, एक पॉइंट को हमने 1:2 पे काटा, पॉइंट लिया, और इससे तीसरे लाइन के पैरेलल लिया, तो सामने वाले साइड को भी किस रेशियो में बांटेगा? 1:2 में ही बांटेगा। ठीक है, ये हो गया। अब अगर तुमको इसी में रिजल्ट पूछा जाए, मतलब कभी कभी क्या करते हैं, एक मिनट रुक जाओ, ऐसा कोई ट्रायंगल दे दिया मैंने तुम्हें, बोल दिया ये 3:5 है या 3:7 है, ठीक है। तो अगर A B C D E, अब मुझे बताओ कि अगर BC की value, if BC is 20 तो DE कितना होगा?
10.
ना, आप कौन कर दिया कि क्या नाम है तुम्हारा बताओ?
6।
यस, कौन कौन था? कशिश कौन था? सुबगा। सुबगा ये देखो, अभी तुमको ये देखना था कि सारी चीजें तो सेम है, हम इसको पैरेलल भी कर रहे हैं, सब चीज सही है, इसको 3:7 पे मिला रहे हैं, तो हमारे पास दो सिमिलर ट्रायंगल बनेगा ना, हर बार ऐसा दो सिमिलर ट्रायंगल बन रहा है हमारा। तो इस केस में जो दो सिमिलर ट्रायंगल होंगे वो कौन कौन से होंगे? ADE similar होगा ट्रायंगल ABC के, और सिमिलरिटी का रेशियो क्या होगा?
A B C 3 is to 3.
3 by 10.
3:10.
हाँ, 3:10। तो 3:10। अब इसमें बड़े वाले ट्रायंगल का BC अगर 20 है तो छोटे वाले ट्रायंगल का वही, मतलब जब एंगल A के सामने वाला साइड यहाँ 20 है, है ना, एंगल A के सामने वाला साइड यहाँ पे 20 है, तो एंगल A के सामने वाला साइड छोटे वाले में कितना होगा? 6 होगा, क्योंकि सेम रेशियो में होगा, तो इसका 6 होगा।
6.
ऐसे कई सारे क्वेश्चंस आते हैं जो कि तुम इसी तरीके से बनाना पड़ेगा तुम्हें। और इसको यहाँ पे हम इसको कवर ओवर करते हैं क्लास को। अब तुम लोगों को जो होमवर्क है वो क्या है बताओ?
अरे।